इनकाउंटर कभी भी सरकार की पॉलिसी नहीं रही है जब इस तरह की जगहने घटनाय होती है जहां आपराधी या आपराधियों के हौसले इतने बुलंद होते हैं कि गिराफ्तारी के दौरान या गिराफ्तारी के बाद भी वो पुलिस पर अटैक करके भागने की कोशिश करते हैं तो आवशक बल उप्योग करके उनको नियंत्रित किया जाता है पिछले कुछ दिनों से मैं ऐसे तीन चार घटनाय हुई जहां पर अपराधियों ने बालिकाओं और महिलाओं के साथ छेड़खानी की उस पर अटैक किया उसके बाद से भागने की कोशिश की जब पुलिस ने गिरफतारी की गिरफतारी के बाद भी पुलिस के भी एक घटना में पुलिस का वेपन चीन के भागने का परियास किया गया दूसरी जगा एक जगा चोरी करने के लिए घुसे और वहां जगहन ने हत्या कांड को अंजाम दिया और गिरफतारी के बाद से जब पुलिस उसे कोट में ले जा रही थी तो पुलिस का रिवल्वर च्छीन के ही उस पे अटैक की कोशिश की गए ऐसी सिति में पुलिस ने नियूंतम पुलिस बल काउपियोग करते हुए उसको इनकपैसिटेट किया ऐसी सिति में लाया जिससे की कोई जन्हानी नहो और उसके बाद से गिरफतारी की गई उस दौरान एक अभ्युक्त की इलाज के दौरान मिर्तूबी हुई है और अन्य सबी इलाज रत है 2017 से ही अपराद और अपराधियों के प्रती जो जीरो टॉल्रेंस के निती है उसमें लगतार कारवाईया हो रही है शाषन की शेष प्रत्मिक्ताओं में महिलाओं और बहु बेटियों की सुरक्षा का मामला जुड़ा है इन से किसी तरह की कोई खिलवार बरदास नहीं किया जाएगा और ऐसे लोगों को ऐसे शोहदों को कानूनी तरीके से गरफ्त में लिया जाएगा उन पे आवश्यक कारवाई की जाएगी सार रोमियो स्कॉार्ड को क्या और effective बनाया जाएगा है रोमियो स्कॉार्ड already effective है जहां लोगों ने कारवाईया नहीं की हैं उन पुलिस कर्मियों पे भी हम लोगों ने action लिया है लेकिन ये बात अस्पष्ट कर दिया गया है कि किसी भी हालत में महिला सुरक्षा के साथ कोई कॉम्परमाईज नहीं किया जाएगा और महिलाओं और बच्चे, बच्चियों के सम्मान के साथ कोई भी घटना होगी तो उसमें सत प्रतिशत गिरफ्तारी होनी चाहिए और अमूमन घटना होनी नहीं चाहिए इसके लिए व्यापक प्रबंध किये गए हैं अभी आपने देखा होगा कि CCTV भी हम लोग एक विशियस अभ्यान चलाकर सभी जगों पे लगवा रहे हैं इसके कारण जब भी कोई घटना होती है तो उसका प्रॉपर कवरेज हमारे पास प्राप्त होता है और उससे केस को वर्क आउट करने में भी शुद्धा मिलती है अभी कल ही पुलिस महाने देशक के दुआरा हमारे जो रेलवे आर्पी एफ के साथ समन्वे बना है जी आर्पी और आर्पी एफ भी समन्वे बना कर CCTV कवरेज कराएगी जिससे की रेल या रेलवे स्टेशन या चलती रेल में जो घटना होती है उस पे भी अंकुष लग सक कांपुल में घटना जिसमें हैड कॉंस्टेबल के साथ मार पीठी गेंगी और जैसा आप भी पता रहें कि कुछ आरोपी उंको जो पोट ले जा रहे है या जुडिस का स्टडी में कहीं ले जा रहे हैं पुलिस के उपर हम लागत रहे हैं क्या यह माना जाए कि उस अपरा और उसकी गिरफ्तारी कभी परक्रिया वही है जो अमूवन सभी जगह पर समाने अपराद होता है लेकिन पुलिस पर अटाइक किया जाना यह कि यह उमाने घठना नहीं है ऐसा वही करते हैं जो कि अपराधी ज्यादा शातिर होते हैं और उन पे उसी तरह की धाराओं में अग्रिम करवाई की जाती है तो क्या इसकी मानिकिन होगी जो बालकाई स्कूल जाती है इसकी लिए को विशेश कार्यों होगी जी इसमें जो हमारे जैसा मैंने बताया कि हम सम्वेदनशील जगों पर ऐसे जगों पर जहां कि इस तरह की घटनाओं की संभावना रहती है विशेश करी स्कूल कॉलेजेज के आने जाने के रास्ते वहाँ सीसी टीवी कवरेज करा रहे हैं और वहां 112 पी आरवी की गाड़ियां भी लगाई जा रहे हैं साथ ही साथ एंटी रोमियों जो सादे और वर्दी में ड्यूटिया लगाई जा रहे हैं अब धीरे धीरे जो हमारी अगले चरण में सीसी टीवी जो कवरेज होगा उसमें हम आई बेस्ट इवैल्यवेशन भी करेंगे जिससे की बार-बार अफरात करने वाले लोग हैं उस पर भी अंकुष लगे पुलिस पुलिस ही एक ऐसा विभाग है जहां ऐसे अगर आप कनून से हटके कोई कारवाई करते हैं तो उस पर कारवाई भी ततकाल होती है तो हमारे इंटरनल चेक्स और बालेंसे भी हैं और आंतरिक लगातार हम लोग मोनेटरिंग करते रहते हैं विभाग के अंदर और ऐसे लोगों को जो की कानून से हटके कारवाई करते हैं उनके विद्ध भी कारवाई होती है और अपराद और अपराधियों को परती जो कारवाई है कोई नई चीज़े नहीं है लगातार म चल रही है जिसके कारण ही सभी मेजर हेट्स में अपराधो में लगातार गिरावाट देखी गई हुआ हमारे उसमें जी आर्पी स्टी एफ और अस्थानिय जो पुलिस है अयुद्या की वह तीनों टी में काम कर रही है और मुझे पूरा विश्वास है कि हम लोग उस केस को जल सी जल वर्क आउट करेंगे सर जो आईजी आर्प लाई है वहां की कुछ जिलों के कुछ ठानुर्ट से आपने आई कि उसमें जो रिपोर्ट है उनको यहां से पत्र भी जारी होते हैं और लगातार जो डिफॉल्टर है उन पर करवाई भी की जाती है क्योंकि पुलिस का यदाई तो है कि जो भी शिकायत प्राप्त हों उसका एक नियमित समय अधी के अंदर ही उसका निस्तारण कराएं ताकि आम जंता को सरकारी सोगिधाओं का लाग मिल सकें पीछे कुछ दरों में कौन से ऐसे आपके साब से बड़े मामले रहने होंगे जिसकी बज़े से एंकाउंटर करना जलूली हो गया इंकाउंटर में पुलिस खुद नहीं करती है लेकिन कभी जब अगर जैसा मैंने पहले भी बता है कि अगर कोई पुलिस पे अटेक करता है या कोई जगन अपरात कारित करने की सिती में रहता है तब उसको नियूंतम बल परियोग करके पुलिस उसे पकड़ती है ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी